नमस्कार, ये आकाशवाणी है। अभी आप दादू याजो से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। झारखंड विधानसभा चुनाव के पहले चरण में 43 सीटों पर कल मतदान। मतदान सुचारू रूप से संपन्न कराने के लिए सुरक्षा बलों की 200 से अधिक कंपनियां तैनात की गई। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में प्रचार चरम पर है। विभिन्न राजनीतिक दलों के शीर्ष नेता मतदाताओं को लुभाने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने उभरते युद्ध खतरों का मुकाबला करने के लिए अनुकूलित रक्षा रणनीतियों का आह्वान करते हुए कहा कि ये कोई रणनीतिक विकल्प नहीं बल्कि एक आवश्यकता है। इस वित्तीय वर्ष में 10 नवंबर तक शुद्ध प्रत्यक्ष कर संग्रह पंद्रह दशमलव चार एक प्रतिशत बढ़कर बारह लाख ग्यारह हजार करोड़ रुपए हो गया। महिला एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी में आज बिहार के राजगीर में भारत का मुकाबला दक्षिण कोरिया से होगा। अब समाचार विस्तार से। झारखंड में 43 विधानसभा सीटों पर पहले चरण का मतदान कल होगा। मतदान सुचारू रूप से संपन्न कराने के लिए सुरक्षा बलों की 200 से अधिक कंपनियां तैनात की गई है। दूसरे चरण में 38 सीटों के लिए इस महीने की 20 तारीख को मतदान होगा। वोटों की गिनती 23 नवंबर को होगी। झारखंड के मुख्य चुनाव अधिकारी के रवि कुमार ने बताया कि विधानसभा चुनाव की घोषणा के बाद से राज्य के विभिन्न हिस्सों में एक सौ उनासी करोड़ रुपए से अधिक की अवैध सामग्री और नकदी जब्त की गई है। उन्होंने बताया कि आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के लिए चौवन प्राथमिकी दर्ज की गई है। झारखंड में एनडीए और इंडिया ब्लॉक दोनों के नेता दूसरे चरण के चुनाव प्रचार में जुटे हैं। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और गृह मंत्री अमित शाह के धनबाद के झारिया में चुनावी सभा को सभा को संबोधित करते हुए लोगों से भ्रष्ट हेमंत सोरेन सरकार को उखाड़ फेंकने का आह्वान किया। झारखंड मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सिंदरी में चुनावी सभाओं में मतदाताओं से सोच समझकर वोट देने की अपील की। कांग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल, ऑल झारखंड स्टूडेंट्स यूनियन और वाम दलों के नेता भी राज्य के विभिन्न हिस्सों में चुनावी रैलियां कर रहे हैं। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में प्रचार चरम पर है। विभिन्न राजनीतिक दलों के शीर्ष नेता मतदाताओं को लुभाने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। भाजपा के वरिष्ठ नेता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज महाराष्ट्र में तीव्र विकास के लिए महायुति सरकार की सराहना की। चंद्रपुर जिले के चिमूर में एक चुनावी रैली में उन्होंने कहा कि ये महायुति सरकार के प्रयासों का परिणाम है कि महाराष्ट्र पिछले दो वर्षों से सबसे अधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश वाला राज्य बना हुआ है। श्री मोदी ने भाजपा के घोषणा पत्र की सराहना करते हुए दावा किया कि एआई विश्वविद्यालय, जल ग्रिड परियोजनाएं, आवास योजनाएं, पाइप जल कनेक्शन, डिजिटल कनेक्टिविटी जैसे महत्वपूर्ण वादे महाराष्ट्र के उज्जवल भविष्य के लिए फायदेमंद होंगे।
केंद्रीय मंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता अमित शाह मुंबई में दो रैलियों को संबोधित करेंगे। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने लातूर ज़िले में देवनी में एक रैली को संबोधित किया, जहाँ उन्होंने मतदाताओं को क्षेत्र में विभिन्न सड़क और परिवहन पहलों के बारे में जानकारी दी। श्री गडकरी का बीड, जालना और नागपुर में रैलियों को संबोधित करने का कार्यक्रम है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अकोला, अमरावती और नागपुर में रैलियाँ करेंगे। उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस दहानू, विक्रमगढ़, पेन, सायन, कोलीवाड़ा और कल्याण में रैलियाँ करेंगे। इस बीच बुल्डाना ज़िले के चीखली में कांग्रेस नेता राहुल गांधी की निर्धारित रैली उनके विमान में तकनीकी खराबी के कारण रद्द कर दी गई। सांसद सुप्रिया सुले ने एमवीए उम्मीदवारों के समर्थन में गढ़चिरौली के आहेरी में एक रैली की। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एसपी प्रमुख शरद पवार आज नासिक ज़िले में पाँच रैलियों को संबोधित करेंगे। Rashtravadi Congress party SP Shiv Sena UT BT UBT प्रमुख उद्धव ठाकरे सोलापुर में प्रचार करेंगे, जबकि उनके बेटे और विधायक आदित्य ठाकरे माहिम में एक रैली को संबोधित करेंगे, जहाँ उनके चचेरे भाई अमित ठाकरे एमएनएस के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। राज ठाकरे वर्ली में प्रचार करेंगे। बिहार में कल चार विधानसभा क्षेत्र इमामगंज, बेलागंज, तरारी और रामगढ़ में उपचुनाव के लिए मतदान होगा। गया, भोजपुर और कैमूर जिलों के एक हज़ार दो सौ सतहत्तर मतदान केंद्रों पर मतदान होगा। केरल में वायनाड लोकसभा क्षेत्र और चलेक्काड़ा आरक्षित विधानसभा क्षेत्र में कल होने वाले उपचुनाव के लिए सभी तैयारियाँ हो चुकी है। वायनाड में रोचक मुकाबला होने की संभावना है। यहाँ कांग्रेस पार्टी की Priyanka Gandhi United Democratic Front के बैनर तले चुनावी राजनीतिक शुरुआत कर रही है। लेफ़्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट के सीपीआई के सत्यन मोकेरी और एनडीए की भाजपा उम्मीदवार नव्या हरिदास उन्हें चुनौती दे रही है। कुल 16 उम्मीदवार मैदान में हैं। असम में पाँच विधानसभा सीटों पर कल होने वाले उपचुनाव के लिए सभी तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। राज्य में 9 लाख से अधिक मतदाता चौंतीस उम्मीदवारों के राजनीतिक भाग्य का फैसला करेंगे, जिसके लिए एक हज़ार अठहत्तर मतदान केंद्र बनाए गए हैं। शांतिपूर्ण मतदान सुनिश्चित करने के लिए पर्याप्त सुरक्षा बल तैनात किए गए हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने युद्ध की बदलती स्थितियों को और सुरक्षा खतरों से प्रभावी ढंग से निपटने के लिए अनुकूलित रक्षा रणनीतियों पर ज़ोर दिया है। नई दिल्ली में आज दिल्ली रक्षा वार्ता के उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि अनुकूलित रक्षा केवल एक रणनीतिक विकल्प नहीं है, बल्कि एक आवश्यकता है। रक्षा मंत्री ने कहा कि इस बारे में देश का दृष्टिकोण लचीलेपन, नवाचार तथा परिवर्तनशीलता पर आधारित होना चाहिए और राष्ट्र को भविष्य की सभी चुनौतियों के लिए तैयार रखना चाहिए। उन्होंने कहा कि सरकार राष्ट्रीय सुरक्षा के खिलाफ सूचना युद्ध के खतरे का मुकाबला करने के लिए अनुकूलित रक्षा रणनीतियों को नियोजित करने के लिए प्रतिबद्ध है।
श्री सिंह ने कहा कि देश आतंकवाद, साइबर हमलों और हाइब्रिड युद्ध जैसी विविध प्रकार की सुरक्षा चुनौतियों का सामना कर रहा है। रक्षा मंत्री ने कहा कि देश साइबर स्पेस और तथा कृत्रिम मेधा में उभरती प्रौद्योगिकियों पर लगातार काम कर रहा है। श्री सिंह ने कहा कि सरकार विदेशी आपूर्तिकर्ताओं पर निर्भरता कम करने के उद्देश्य से स्वदेशी क्षमताओं और दक्षताओं को विकसित करने पर ध्यान केंद्रित कर रही है। Tejas light combat aircraft, INS Vikrant और डीआरडीओ मिसाइल कार्यक्रमों जैसी सफल स्वदेशी रक्षा परियोजनाओं पर प्रकाश डालते हुए श्री सिंह ने इन्हें मेक इन इंडिया पहल की महत्वपूर्ण उपलब्धियाँ बताया। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा है कि दो तक विकसित राष्ट्र बनने के सपने को हासिल करने का एकमात्र माध्यम शिक्षा है। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के सचिवों के साथ उच्च और तकनीकी शिक्षा पर नई दिल्ली में एक राष्ट्रीय कार्यशाला को संबोधित करते हुए श्री प्रधान ने शिक्षा क्षेत्र के पाँच प्रमुख पहलुओं के सुधार पर बल दिया। श्री प्रधान ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधियों से अपने राज्यों में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने के लिए आवश्यक कदम उठाने का आग्रह किया और प्रत्येक राज्य की विशेष आवश्यकताओं के आधार पर पाठ्यक्रम बनाने का सुझाव दिया। देश का शुद्ध प्रत्यक्ष कर संग्रह इस वित्तीय वर्ष में अब तक पंद्रह दशमलव चार एक प्रतिशत की वृद्धि के साथ बारह लाख दस हजार करोड़ रुपए से अधिक हो गया है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अनुसार इस वर्ष एक अप्रैल से दस नवंबर की अवधि के दौरान रिफंड के समायोजन से पहले सकल प्रत्यक्ष कर संग्रह इक्कीस दशमलव दो प्रतिशत बढ़कर पंद्रह लाख करोड़ रुपए से अधिक हो गया। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने कहा कि कॉरपोरेट टैक्स में भी पाँच लाख दस हजार करोड़ रुपए के संग्रह के साथ मामूली वृद्धि देखी गई, जो पिछले साल एक अप्रैल से दस नवंबर की अवधि के दौरान दर्ज किए गए चार लाख उनासी हजार करोड़ रुपए से अधिक है। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर आज नई दिल्ली में प्रवासी भारतीय दिवस 2025 वेबसाइट का शुभारंभ करेंगे। प्रवासी भारतीय दिवस अगले साल 8 से 10 जनवरी तक ओडिशा के भुवनेश्वर में आयोजित होगा। आज लोक सेवा प्रसारण दिवस मनाया जा रहा है। ये दिवस वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में दिल्ली स्थित AKASHVANI के स्टूडियो में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के आगमन की स्मृति में मनाया जाता है। महिला एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी में आज बिहार के राजगीर में भारत का मुकाबला दक्षिण कोरिया से होगा। कल भारत ने अपने पहले मैच में मलेशिया को चार शून्य से हरा दिया था।
रूस के कृषि मंत्रालय के उप मंत्री मैक्सिम टिटोव के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल ने कल उपभोक्ता मामलों के विभाग की सचिव निधि खरे से मुलाकात की। इसमें दालों के व्यापार में सहयोग बढ़ाने पर चर्चा की गई। भारत में हाल के वर्षा में रूस से मसूर और पीली मटर का आयात बढ़ा है। उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने कहा कि खरीफ फसल की उपज में वृद्धि से इस वर्ष जुलाई के तूर, उड़द और चना जैसी प्रमुख दालों की आपूर्ति की स्थिति में सुधार हुआ है। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।